नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज के वीडियो में हम बात करेंगे bajaj finance कंपनी के बारे में। bajaj finance का रिजल्ट भी आ चुका है, तो उसका रिजल्ट भी एनालिसिस करेंगे। उस बेस पे कंपनी में जिस हिसाब से आज के दिन में सात परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, तो अभी इस सिचुएशन पे हमें क्या करके चलना चाहिए उस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। उससे पहले फ्रेंड्स एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, मैंने कुछ दिन पहले आपने जरूर आज देखा होगा, आज के दिन में मार्केट भी नेगेटिव सेंटीमेंट में था, आपने जरूर देखा होगा। तो यहाँ पे मार्केट में यहाँ पे वन परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है, उसके बावजूद भी आज के दिन में हमारा स्टॉक का भी अच्छा परफॉर्म किया है एक स्टॉक, ठीक है, जो कि मैंने ग्रुप में भी बताया था। वहाँ पे ग्रुप में मैंने इस चीज़ का शेयर किया था आपको, उसका रेफरेंस के लिए मैं आपको यहाँ पे फोटो दिखाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे थर्ड को मैंने यहाँ पे थर्ड मार्च को यहाँ पे मैंने बताया था कि ये स्टॉक में बिल्कुल हमें बाइंग कर सकते हैं। मैंने अपना ग्रुप में ये स्टॉक का नाम भी शेयर किया था, अगर आपने ज्वाइन किया होगा तो आपको जरूर आज पता होगा। आज हमारा टारगेट भी अचीव हो चुका है, जो कि हंड्रेड का टारगेट है, थर्टी परसेंट का गेन अपना अचीव हो चुका है। अभी कितना दिन में, ओनली फिफ्टी फाइव डेज में अपना टारगेट अचीव हुआ है, ठीक है। तो आज के दिन में भी मार्केट बहुत बढ़िया से परफॉर्मेंस किया, हमारा स्टॉक भी है अपना टारगेट अचीव कर रहा है, ठीक है। ऐसा बिल्कुल मैं दावा भी नहीं कर रहा हूँ कि मैं जो स्टॉक बता रहा हूँ सही है, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ जो Technical Analysis को अगर हम करते हैं किसी भी सिचुएशन पे, स्टॉक को अगर बाय करने के बाद भी स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन आता है तो उस टाइम पे हमें होल्ड करना है, अपना टारगेट वो जरूर अचीव करेगा, क्योंकि हमने उसी हिसाब से फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक को पकड़ा हुआ है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, उसके साथ में उसका प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो हो रहा है, उसी के साथ में टेक्निकल भी उसको सपोर्ट कर रहा है, वॉल्यूम भी उसको सपोर्ट कर रहा है, इसी बेसिस पे हमने पोजीशन बनाया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा और एंड बटन पे भी मिल जाएगा, आप जरूर वो वीडियो को देख सकते हैं। दौलत इन्वेस्टमेंट के बारे में जो मैं अभी बात कर रहा था, आज टारगेट अचीव हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करेंगे आज के दिन में यहाँ पे bajaj finance के बारे में। bajaj finance में आज के दिन में भारी गिरावट देखने को मिला है, seven point two seven percentage का क्लोजिंग तक गिरावट देखने को मिला है। यहाँ पे फाइव ट्वेंटी सिक्स पॉइंट का गिरावट देखने को मिला है। उसका पीछे का रीजन भी देखेंगे फ्रेंड्स। देखिए रिजल्ट आ चुका है। रिजल्ट में अगर हम देखते हैं मार्च का क्वार्टर में, यहाँ पे अगर आप लास्ट मार्च को देखेंगे तो लास्ट लास्ट मार्च को यहाँ पे six thousand eight hundred fifty four crore का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला था। उसी के साथ में अगर आप प्रॉफिट देखेंगे, प्रॉफिट यहाँ पे तेरह सौ छियालीस करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। अभी अगर हम देखेंगे यहाँ पे आठ हज़ार छः सौ तीस करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। उसके साथ में यहाँ पे प्रॉफिट अगर देखेंगे टू थाउजेंड फोर हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट तो अब तक का सबसे हाईएस्ट नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। उसके साथ में यहाँ पे रेवेन्यू भी सबसे हाईएस्ट देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या है, अगर आप इस बेसिस पे जाके एक चीज़ स्टडी करेंगे इस स्टॉक में आज के दिन में जो जो रिजल्ट पेश किया हुआ है ना, रिजल्ट में एस्टिमेशन को बीट नहीं कर पाया एक्चुअल, उसके वजह से स्टॉक में पिटाई हुआ। और दूसरा बात है, यहाँ पे कुछ न्यूज आ रहा है, रिसेशन आ सकता है ग्लोबल मार्केट में, तो उसके वजह से यहाँ पे थोड़ा सा सेंटिमेंट नेगेटिव बन रहा है फाइनेंस सेक्टर में कुछ स्टॉक में। यहाँ पे अगर हम देखेंगे, यहाँ पे देखिए Net interest income is likely to compress in financial twenty three twenty third, driven by pressure on yield, absence of large IPO financing under new Reserve Bank India guidelines and expectation and increase the borrowing cost. तो यहाँ पे ये जो बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर देखेंगे share Bajaj Finance Limited fell about 5% of the national stock exchange and openly deal on Wednesday, आज के दिन में। तो non banking finance service had announced it March quarter Q4 result, while the performance was largely in line with analyst expectation. Net interest margin, which grew 25% year on year to 4,803 crore, missed estimation on analyst of Motilal Oswal by 7%. तो वहाँ पे उनका जो एस्टिमेशन था, एस्टिमेशन को यहाँ पे मीट नहीं कर पाए, तो इसके वजह से स्टॉक में भारी यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है। तो उसी स्टेज में अगर हम बात करेंगे आज के दिन में कितना परसेंटेज का यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है फ्रेंड्स, अगर इस चीज़ को हम अगर देखेंगे यहाँ पे bajaj finance में आके देखते हैं आज के दिन में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे डिलीवरी अभी शो नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू में जाके कौन सा लेवल पे हमें एंट्री लेना चाहिए bajaj finance का। फ्रेंड्स देखिए हम bajaj finance में आ चुके हैं, तो मैंने उससे पहले भी एक बार आपको बताया था कि ये जो लेवल है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, ये लेवल पे आपको एंट्री लेना है, जो कि मैंने आपको वो लेवल बताया था 6800 का लेवल। अभी स्टॉक बिल्कुल 6700 का लेवल पे आ चुका है। हमने जो लेवल बताया था वो लेवल को क्रॉस करके नीचे आ चुका है, लेवल को तोड़ के नीचे आ चुका है। तो अभी अगर हम नेक्स्ट लेवल की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो मेरे हिसाब से ये जो लेवल था ये लेवल को ऑलरेडी तोड़ चुका है, ठीक है। उसके बाद में अगर हम देखेंगे आरएसआई के बारे में, ये स्टॉक में आरएसआई अभी 37 पे आ चुका है, ठीक है। तो इसी हिसाब से ये स्टॉक का अगर आप पहले का आरएसआई देखेंगे, ये स्टॉक पहले भी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी 29 का आरएसआई को मीट किया है। उससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक बार 27 का आरएसआई पे आया है। यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कोविड के टाइम पे नहीं, कोविड नहीं, कोविड से पहले की बात है, कोविड के बाद की बात है, तो यहाँ पे भी एक आरएसआई 29 तक था। तो ये स्टॉक में आरएसआई तो 29 तक कभी ना कभी आ ही जाता है, ठीक है। अभी ये इस सेम लेवल पे भी आ सकता है। अगर आपको इस स्टॉक में अभी तक पोजीशन नहीं बनाया है तो इमीडिएटली आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने पूरा इसमें पोजीशन बनाने के बाद में आपके पास में बिल्कुल फंड नहीं है। फंड बिल्कुल तैयार रख सकते हैं। क्यों मैं बता रहा हूँ, उसका पीछे का रीजन भी मैं आपको एग्जाम्पल के साथ में बताऊंगा, क्योंकि कभी भी हमें एक तरफ सोच के नहीं चलना है। कभी अगर मार्केट में अगर ये बात जब आ रहा है, रिसेशन आ सकता है, कुछ भी मंदी आ सकता है, तो उस टाइम पे हमारे पास में अगर फंड रहता है तो उस टाइम पे हम इन्वेस्टमेंट और बढ़ा सकते हैं, तभी हमें लॉन्ग टर्म में एक अच्छा सा बेनिफिट देखने को मिलेगा। क्योंकि मार्केट में अगर रिसेशन आएगा तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा बैंकिंग या फाइनेंस सेक्टर को, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब मैंने यहाँ पे बाय किया था, बाय करने के बाद में स्टॉक में कितना परसेंटेज का गिरावट आया था एक बार जरूर देखिए। देखिए बाय करने के बाद भी, भी यहाँ पे 53% परसेंटेज का गिरावट आया था। जब यहाँ पे मैंने बाय किया था उसके बाद में और जब 10% 15% गिरा था ना मार्केट, तो यहाँ पे मैंने स्टेबल जब हुआ था यहाँ पे भी मैंने फिर बाय किया था। फिर उसके बाद में फिर मैंने यहाँ पे 2000 यहाँ पे जो लेवल पे कंसोलिडेशन हो रहा था यहाँ पे 2100 2200 का लेवल पे फिर मैंने बाय किया था। उसके बाद में 200 200 पॉइंट पे मेरे पास में जितना भी अमाउंट था मैं बाय करता गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा यहाँ पे बहुत एवरेजिंग मैंने किया था। तो ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका पोर्टफोलियो का साइज से आपने पूरा एक ही स्टॉक में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर देंगे, ऐसा मत कीजिए। ऐसा करेंगे तो फिर आप फिर फंस जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आपका पोर्टफोलियो का जितना एक स्टॉक में अलॉटमेंट देना है, सपोज एक स्टॉक में मैक्सिमम आप एक्सपोजर लेके चल सकते हैं टेन, टेन परसेंट का, तो उस स्टॉक में टेन परसेंट से कभी भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत पे, ठीक है। तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर मैंने बाई किया, यहाँ पे सपोज मैंने थ्री परसेंट बाई किया, तो उसके बाद में अगर पंद्रह बीस परसेंट मार्केट में जब करेक्शन आया उस स्टॉक में तो फिर मैंने बाई किया, फिर उसके नीचे आया फिर मैंने बाई किया, ऐसे बाई कर करके एक स्टॉक में टेन परसेंट एक्सपोजर तक मैंने रखा था, ठीक है। तो लेकिन ये जब यहाँ पे रिकवरी हुआ ना, बहुत बढ़िया मुझे प्रॉफिट मिला फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये स्टॉक में आप ऐसा ही सिचुएशन अभी कर सकते हैं। अभी अगर आपने इस लेवल पे बाई किया है, मैंने जिस हिसाब से बताया था छः हज़ार आठ सौ का लेवल है, अगर आपने एंट्री ले लिया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप और एक दूसरा एक है लेवल तक इंतजार कर सकते हैं जो कि सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल है, ठीक है। वो लेवल पे फिर एवरेजिंग करेंगे। तो जब एवरेजिंग करेंगे, हमारा एवरेजिंग का यहाँ पे कितना परसेंटेज का गैप रहेगा, नाइन परसेंट टेन परसेंट का गैप रहेगा, ठीक है। तो इतना गैप में आप एवरेजिंग करेंगे सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड पे, यहाँ पे और थ्री परसेंट इन्वेस्टमेंट करेंगे। मार्केट से फिर से अगर टेन परसेंट करेक्शन आया फिर से हम इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। बिल्कुल हमें डरने की जरूरत नहीं है, मार्केट लीडर कंपनी है, निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है, तो इसलिए बिल्कुल पैनिक मत कीजिए स्टॉक में। आपको आने वाला टाइम पे बहुत जबरदस्त यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। मैं आपको एक ये भी बताना चाहूंगा, यहाँ पे एक ये भी आया है ब्रोकिंग हाउस का, तो यहाँ पे एक टारगेट भी उन्होंने अनाउंस किया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आप आएंगे ना तो यहाँ पे जरूर देख सकते हैं, ये ये सिक्योरिटी का यहाँ पे टारगेट है नाइन थाउजेंड का टारगेट उन्होंने दिया हुआ है। ये स्टॉक एक साल में नाइन थाउजेंड का टारगेट को मीट कर सकता है, ठीक है। उसके बाद में और एक ब्रोकिंग हाउस का भी मैं टारगेट बताना चाहूंगा फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे bajaj finance share का अगर यहाँ पे आप न्यूज में जाएंगे तो यहाँ पे और एक एनालिस्ट का भी यहाँ पे आईसीआईसीआई डायरेक्ट का भी यहाँ पे उनका व्यू है, ये स्टॉक में नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का टारगेट मीट हो सकता है, ठीक है। ये कितना दिन का टाइम पीरियड रहता है फ्रेंड्स, ये जो टाइम पीरियड जो देते हैं ना यहाँ पे ICICI direct has buy call on Bajaj Finance with a target of nine thousand five hundred. तो करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा था उस टाइम पे six thousand eight hundred ninety five का उस टाइम पे रेट चल रहा था, तो उस हिसाब से उन्होंने उस टाइम पे बाइंग का कॉल दिया था, ठीक है। उन्होंने किस चीज़ का डिटेल्स लेके उन्होंने एनालिस्ट किए हैं, अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आके उनका एनालिसिस भी जरूर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
तो लेकिन मेरे हिसाब से ऐसा स्टॉक में आपका पोजीशन बनाना चाहिए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर आप फिर भी मेरे साथ में जुड़े रहना चाहते हैं, मैंने जब इमीडिएटली कोई भी न्यूज आता है तो इमीडिएटली अपना ग्रुप में भी शेयर कर देता हूँ, ये स्टॉक को बाय कर लेना चाहिए या तो फिर किसी में प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। तो आप अगर मेरे साथ में जुड़े रहना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, आप बिल्कुल मेरे साथ में जुड़े रहना जुड़ सकते हैं, जो कि वो पेड ग्रुप है फ्रेंड्स, वहाँ पे फ्री नहीं है, वो पेड ग्रुप है। वहाँ पे एक छोटा सा मेंबरशिप के साथ में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको हर वीक स्टॉक का एनालिसिस मिलेगा, स्टॉक का चार्ट का विथ टारगेट प्राइस डिटेल्स पूरा मिलेगा। उसके साथ में आप अगर मेरे साथ में बात करना चाहते हैं, वहाँ पे बात करके जो भी आपका पोर्टफोलियो का मॉडिफिकेशन है वहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिसके पास में ये स्टॉक है, अगर वो लॉस में है, मेरे हिसाब से आपको होल्ड करना चाहिए, क्योंकि ग्रेट स्टॉक है, बहुत बढ़िया बिजनेस के साथ में है, मार्केट लीडर भी है। ये हमेशा पैनिक जब होता है उस टाइम पे ये सारे स्टॉक को अगर बाय करेंगे तो हमें आने वाले टाइम पे आपको बहुत बढ़िया सा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।